Hey guys, welcome to our channel Crazy for Bollywood 10 बड़ी खबरों के साथ लेकर आई हूँ मैं शुबांगनी आज का काउंट डाउन तो चलिए सूपर स्पीड से शुरू करते हैं आज की 10 बड़ी खबरे नमबर वान शारुखान के बजाए फरहान अक्तर ने रनवीर के साथ डॉन 3 फ्रेंचाइजी को आगे ले जाने का मन बना लिया है बताया जा रहा है कि फरहान अपनी फिल्म जीले जरा की शूटिंग कर लेने के बाद इसकी शूटिंग में लगेंगे जी हाँ फरहान साल 2024 की गर्मियों तक जीले जरा का पहला कट तयार करने की प्लानिंग बना रहे हैं और उसके ठीक बाद वो डॉन 3 की तयारी के लिए आगे बढ़ेंगे अक्षे कुमार के फिल्म रावडी राठोर 2 को लेकर बड़ी अपडेट आई है दरसल अनीज बजमी ने एक इंटर्वियू दिया है उसमें उन्होंने अक्षे की फिल्म रावडी राठोर 2 को लेकर खुलासा किया है और बताया है कि फिल्म पर काम चल रहा है हाला कि अनीज ने ज़्यादा खुलासा करने से खुद को रोका है लेकिन उन्होंने फिल्म के दूसरे पार्ट को लेकर कनफर्मिशन दे दिया है उन्होंने कहा रावडी राठोर 2 को लेकर बातचीत चल रही है लेकिन इसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बता सकता जब एलान करने का सही टाइम होगा तो हम फिल्म के बारे में सब कुछ डिटेर से बताएंगे शारू खान की जवान में सान्या मलहूत्रा नजराने वाली हैं और अब हाल ही में एक इंटर्व्यू में सान्या मलहूत्रा ने शारू खान की जवान में उनके साथ काम करने को लेकर अपने experience के बारे में भी बात की है सानिया ने कहा कि जवान में काम करना उनके लिए किसी dream के सच होने जैसा था सानिया ने पिछले साल जवान की shooting पूरी की थी इसी के साथ सानिया ने ये भी बताया कि जवान की shooting पूरी हो चुकी है नमबर फूर रवीना टंडर ने हाल ही में फिल्म मोहरा का टिप टिप बड़ सा पानी सौंग को लेकर बात की है और बताया कि वो गानर शूट करने से पहले वो हिच्च किचा क्यों रही थी दरसल हाल ही में रवीना ने एक इंटर्वियू के दोरान इस सौंग को लेकर खुलासा किया है उन्होंने बताया कि इस गाने में अक्षी कुमार और उनका किसिंग सीन था लेकिन इसके लिए उन्होंने कुछ शर्तें रखी थी उनकी शर्त को जब पूरा किया गया तभी वो इस जबरदस सौंग को शूट करने के लिए तयार हुई थी दिपिका पादुकोन और रनबीर कपूर स्टारर फिल्म ये जवानी है दिवानी को रिलीज हुए 10 साल पूरे हो गये हैं इस मौके पर फिल्म में लीड रोल निभा रहे है दिपिका रनबीर कल की कोचेन और अधित्ति रॉय कपूर एक बर फिर गेट टुगेधर पार्टी में साथ नज़वाए हैं विक्की कौशल सारा अलिखान स्टारर फिल्म जड़ा हटके जड़ा बचके की पहले दिन की कमाई के आंकडे ठीक नहीं आ रहे हैं बता दें कि ये फिल्म कल यानी 2 जून को थियेटर में रिलीज हो रही है सनी देवल स्टारर गदर की रिलीज का प्रीमियर चार बड़े शहरों में किया जाएगा उनमें से मुंबई, लकनव, इंदौर और जैपूर का नाम भी शामिल है जी हां साल 2001 के बाद से ये फिल्म 12 से बिग स्क्रिन पर आ रही है इसकी सक्सेस को सेलिबरेट करने के लिए गदर की पूरी टीम बड़े लेवल पर प्रीमियर अरेंज कर रही है जहां सानी देवल, अमिशा पटेल के साथ डारेक्टर अनिल शर्मा और टीम मौजूद रहेगी बता दें कि 9 जून को फिल्म सिनेमा घरों में रिरिलीज हो रही है रन्वीर सिंग ने हॉलिवूड की लीडिंग टैलेंट एजेंसी विलियम मौरिस एंडेवर के साथ कॉंट्रेक्ट साइन किया है जिसमें वो गाना गाती हुई दिखाई दे रही है दरसल परिनीती एक बहतरीन अक्टरस के अलावा एक अच्छी सिंगर भी है हाली में परिनीती ने अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर गाना गाती हुए अपना एक वीडियो शेयर किया है इस ब्लैक अन वाइट वीडियो में परिनीती एक डबिंग स्टूडियो के फर्ष पर बैठ कर तू जूम गाना गा रही है परिनीती की दिल छू लेने वाली आवाज ने फैंस को काफी इंप्रेस कर दिया है आलिया भट के नाना और सोनी राजदान के पिता नरेंद्र राजदान का थर्स्टे को निधन हो गया है 95 साल की उम्र में उन्होंने दुनिया को अलविडा कह दिया बता दें कि नरेंद्र लंबे समय से बीमार चल रहे थे उनके लंग्स में इन्फैक्शन हो गया था जिस वज़े से उन्हें मुंबई के होस्पिटल में एड्मिट किया गया था जहां उन्होंने अपनी आखरी सांस ली है बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्स्क्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं